दूसरा जो मैदान है इसे हम गंगा का उपरी मैदान कहते हैं गंगा का उपरी मैदान पश्चिम में गंगा यमना दुवाब के मध्य में यह स्थित है यहाँ पर गंगा और घागरा यह प्रमुख नदिया है पूर्व में आवद का मैदान है जबकि पश्चिम में गंगा यमना का दुवाब देखने को मिलता है दक्षिन का जो क्षेत्र इसे यमना पार का क्षेत्र कहते हैं इस क्षेत्र में बांगर की प्रधानता है और यहाँ पर क्षारी मिट्टी का जमाव जो है सरवाधिक देखने को मिलता है तीसरा जो मैदान है इसे हम मध्य गंगा का मैदान कहते हैं गंगा के तीन भाकियग है उपरी गंगा, मध्य गंगा और गंगा का निचला मैदान। जो मध्य गंगा का मैदान है यहां खादर क्षेत्र के अंतरगत आता है, इसका ढाल बहुत ही मंद है, नदियों ने यहां पर काफी अधिक विसरपन लियावा है और अनेक चापकार जील यहां पर देखने को मिलती है। साथ ही परित्यक्त नदी की घाटियां भी यहां की प्रमुख विशेष्टा है, यहां पर बाढ़ का जो प्रकोप है यहां निरंतर होता रहता है और इसक्षेत्र में खट भूमी की कमी देखने को मिलती है। अगला जो है गंगा का निचला मैदान या इसको हम डेल्टा भी कहते हैं। पश्चिम बंगाल का मैदान इसके अंतरगत आता है, इसके अंतरगत खादर का क्षेत्र या बाढ़ का मैदान, परित्यक्त नदी की घाटियां और प्राकृतिक बांध यहां पर सरवाधिक प्रमुख इस्थलाकृतियों के रूप में देखने जाते हैं। इसक्षेत्र में नदियों के निक्षेपन की प्रधानता देखने को मिलती है। गंगा नदी का जो डेल्टा है, यह विश्व का सबसे प्रमुख या संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है, यह जो डेल्टा है, यह लगभग 59306 किलोमीटर में फैला हुआ है। यह समुद्र के किनारे में यहाँ पर कहीं कहीं पर एक्ष्च्वरी का भी निर्मान होता है, कहीं पर बालू का भित्ती और कहीं पर कच्छ की आकृती भी देखने को मिलती है। कहीं कहीं पर छोटे-छोटे द्वीपों का निर्मान भी हुआ है। यहाँ पर गंगा नदी ने जुआरी वन के क्षेत्र यहाँ पर देखने को मिलते हैं जिसे हम सुन्दर बन के नाम से जानते हैं पश्चिम भाग यहाँ पर गंगा नदी का डेल्टा का लगभग इस्थिर है लेकिन पूर्वी भाग जो है इसमें निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं और यह जो परिवर्तन है यह समुद्री क्षेत्र में आवा गमन की स्थिति को दर्शाते हैं पांचवा जो मैदान है इसे हम असम या ब्रह्म पुत्र की घाटी वर्ति क्षेत्र कहते हैं इसका निर्माण अभिनती में अवसाद के जमाओं के कारण हुआ है और यहाँ पर अनेक धाराओं में नदियां प्रवाहित होती है इस ख्षेत्र में कई छोटे छोटे नदियों के दो धाराओं के बीच में द्वीपों का निर्माण हुआ है वैसे ही यहाँ पर कई चापाकार जीले नदियों का विसरपन यह यहाँ की प्रमुख इस्थालाकृती रही है इसके बाद जो चटवा प्रमुख शेत्र है इसे हम राजस्थान का मैदान कहते हैं बच्चों मैंने इसके पहले भी आपको बताये था कि कुछ लोग राजस्थान को इस उत्तर भारत के विशाल मैदान में सम्मिलित करते हैं तो कुछ विद्वान राजस्थान का मरुस्थली भूबाग को अलग मानते हैं राजस्थान अरावली परवत के कारण इस संपूर्ण क्षेत्र में कावी उबर खाबर मैदान का विकास हो गया है यह मैदान इस उत्तर भारत के मैदान से पश्चे में स्थित है और इसकी तरह यह उपजाओ नहीं है बलकि यह पूरी तरह से मरुस्थली मैदान है यहाँ पर मरुस्थली आकृतियां जिसमें बर्खान या बलुके टिब्बे और कहीं पर बालुमय वातावरन और कहीं कहीं पर चट्टानी वातावरन देखने को मिलता है राजस्थान का मैदान उत्तर भारत के विशाल मैदान से पूरी तरह से भिन्न है इसे हम भारती मरुस्थल के नाम से भी जानते हैं लगभग 175,000 वर्ग किलोमीटर के ख्षेत्र में है यह व्यापत है इसे मारवाड का मैदान भी कहा जाता है बच्चो अरावली के जो उत्तरी पूर्वी भाग में यह पूरा मैदान विश्तरित है और हम इसे मरुस्थल क्यों कहते हैं क्योंकि यहाँ पर वर्षा का अभाव है वर्षा यहाँ पर 10 से 25 सेंटीमिटर या उससे भी कम होती है ऐसा माना जाता है कि मेसो जोईक युग में यह संपूर्ण मैदान समुद्र में समाया हुआ था या समुद्र का एक हिस्सा था और इसकी जो पुष्टी है आज भी जैसल मेर के निकट जो समुद्री निक्षेप है उससे होती है तो ये माना जाता है कि समुद्र का एक हिस्सा था यहाँ पर पाई जाने वाली जो बालू के टिब्बे या जो रेत में या बालू में वातावरन और कहीं कहीं पर पत्थिरिले जो इस्थल है वह इस मरुस्थल के संड़चना को बताता है बालू के जो टिले है वो समुद्र के पास में अनुप्रस्थ है लेकिन समुद्र से जब दूर के खेत्र में ये अनुदायर्धे प्रकार के हैं तो ये दोनों ही भिन्न भिन्न है यहां पर कहीं कहीं पर चुकि ये मरुस्थल कहीं कहीं पर पत्थरीला भी है तो यहां पर कहीं कहीं पर ग्रेनाइट या नाइस और कहीं कहीं पर शिष्ट शैले देखने को मिलती है इस मरुसल के दक्षिन में लूनी नदी का प्रवायक मात्र नदी लूनी नदी इस ख्षेत्र से बैती लूनी नदी का बेसिन यहाँ पर देखने को मिलता है यह जो लूनी नदी के अलावा जो अन्य इसकी कई छोटी बड़ी नदियां इसके उत्तर में जो प्रवायत होती है यह नदियां यहाँ पर आते आते इनका जल लुपत हो जाता है और इसलिए हम इसको अंतह इस्थली प्रवाह के नाम से भी जानते हैं इसके उत्तर में कई जीलों का विकास हुआ है यह जो जीले है इसमें जल यदी वर्षा होती तो वर्षाकाल में जल रहता है शेश समय में यह पूरी जीले सूखी रहती है और इसकी जो तली होती है इसमें नमक का जमाव देखने को मिलता है वैसे ही भी ये जीले खारे पानी की जील है प्रमुख जीले जो है इसमें सांभार दिद्वाना दिगाना और कुछमान ये प्रमुख जीले हैं जिसमें सांभार जील जो है ये सरप्रमुख जील है मरुस्थल में कहीं पर बालू का फैलाव है कहीं पर शैल की धरातल है और इसी आधारपर यहां पर हम इसको जलोढख वालकशेत्र भी कहते हैं क्योंकि जल से प्राप्त जो समुद्र के निक्षेफ है वो भी यहां पर कहीं कहीं पर देखने को मिलते हैं जिसमें ग्रेनाइट और रायोलाइट शैले हैं यहां की प्रमुख शैले हैं तो बच्चों यह तो मद्य का मैदान हुआ इस मैदान के भी कई लाभ हैं बच्चों उत्तर भारत का ये विशाल मैदान न केवल अपनी भोगोलिक संरचना के लिए बलकि हमारे जीवन में भी इसका बहुत अधिक लाब है कौन-कौन से लाब है देखिए ये मैदान नदियों द्वारा लाई गई जलोड़क मिट्टी से बना है ये जलोड़क मिट्टी क्रिशी के लिए बहुत ही महतोपूर्ण है यहाँ पर विभिन प्रकार के फसलों की क्रिशी की जाती है और वर्ष भर ये ख्षेत्र क्रिशी के लिए उप्यूपत होता है क्योंकि वर्ष भर यहाँ जल उपलब्ध होता है यहाँ पर बहने वाली जो सदा नीरा नदियां है सदा नीरा अर्थात वर्ष गामी नदिया वर्ष भर ये बहती है और इन नदियों से वर्ष भर जल की प्राप्ति होती जिससे सिंचाई के साधन उपलब्ध हो जाते है इसके अलावा इस ख्षेत्र में इन नदियों से पीने का जल भी परियाप्त मात्रा में उपलब्ध होता है जिससे बहुत अधिक आबादी इस ख्षेत्र की और आकर्शित हुवी है फिर नदियों में नौकायन या मनुरंजन के साधन भी है कुछ आर्थिक दिश्टी से भी नौकायन होता है इसके अलावा यहां मत्स्योत पादन की प्रक्रिया भी होती है और कई जगह कल कारखानों की स्थापना भी हो चुकी है यह कारखाने भी जल इसके लिए एक आवश् है जगह जगह पर नहरों का विकास किया गया है जो कृषि के लिए बहुत सायक सिद्ध हुई है तो इस प्रकार से यह संपूर्न मैदानी भाग जलोडक मिट्टी के करण जहां कृशी के लिए उपयुकता है वहीं सम्तल मैदान होने के करण परिवाहन के साधनों का भी वि नदियो द्वारा लाई गई जो रेत है यह रेत मकान बनाने के लिए डैम बनाने के लिए भी बहुत उपयोग में आती है और इस प्रकार से least पानी का विभिन उपयोग इसके अलावा यह जो नदियां है यह नदियां भारत के जो राजनेतिक या प्रशासनिक इकाईयों को भी बाटने में सहायक है तो इस प्रकार से इन उत्तर भारत का ये जो क्षेत्र है यह हमारे लिए बहुत ही महतवपूर्ण या लाबदायक मैदान के रूप में है यह मैदान नदियों द्वारा लाई गई जलोड़क मिट्टी से बना है यह जलोड़क मिट्टी कृशी के लिए बहुत ही महतवपूर्ण है यहाँ पर विभिन प्रकार के फसलों की कृशी की जाती है और वर्ष भर यह शेत्र क्रिशी के लिए उप्यूपत होता है क्योंकि वर्ष भर यहाँ जल उपलब्ध होता है यहाँ पर बहने वाली जो सदा नीरा नदियां है सदा नीरा अर्थात वर्ष गामी नदिय वर्ष भर यह बहती है और इन नदियों से वर्ष भर जल की प्राप्तियोती जिससे सीचाई के साधन उपलब्ध हो जाते हैं इसके अलावा इस ख्षेत्र में इन नदियों से पीने का जल भी परियाप्त मात्रा में उपलब्ध होता है जिससे बहुत अधिक आबादी इसक्षेत्र की और आकरशित हुवी है फिर नदियों में नौकायन या मनौरंजन के साधन भी है कुछ आर्थिक दिश्टी से भी नौकायन होता है इसके अलावा यहां मत्स्योत पादन की प्रक्रिया भी होती है और कई जगह कल कारखानों की स स्थापना भी हो चुकी है यह कारखाने भी जल इसके लिए कावश्यक तत्व होता है किसी कारखाने की या किसी उद्योग की स्थापना के लिए तो यह सभी चीजे यहां पर उपलब्ध है जगह जगह पर नहरों का विकास किया गया है जो क्रिशी के लिए बहुत साहयक सि वहन के साधनों का भी विकास हुआ है नहरों का विकास कलकार खाने मनोरंजन के बहुत से साधन विक्सितुए बड़े बड़े नगरों की स्थापना इसक्षेत्र में हो चुकी है नदियो द्वारा लाई गई जो रेत है यह रेत मकान बनाने के लिए डैम बनाने के लिए भी बहुत उपयोग में आती है और इस प्रकार से इस पानी का विभिन्न उपयोग इसके अलावा ये जो नदियां हैं ये नदियां भारत के जो राजनैतिक या प्रशासनिक इकाईयों को भी बाटने में सहायक है तो इस प्रकार से इन उत्तर भारत का यह जो क्षेत्र है यह हमारे लिए बहुत ही महतवपूर्ण या लाबदायक मैदान के रूप में है बच्चो तीसरा जो भौतिक स्वरूप है यह कहलाता है प्रायद्विपी पठार बच्चो इसके पहले हमने भारत की भौम की कजब अध्यन किया था तो इस प्रायद्विपी पठार का ही विशेश उलेख किया था यह जो प्रायद्विपी पठार है आप जैसा जानते हैं कि यह पूरी तरीके से त्रिभुजाकार रूप में फैला हुआ है और उत्तर पश्चिम में दिल्ली के कटक से लेकर उत्तर पूरो में राजमहल की पहडियां तक यह फैला हुआ है उसी प्रकार से गंगा के दक्षिन में से लेकर कि यह दक्षिन में इलाइची की पहडी तक फैला हुआ है इस प्रकार से यह संपूर्ण जो प्राधिपी पठार है चारों तरफ से परवती श्रिंखलाओं से घिरा हुआ है इसके पश्चिम में जहां अरावली परवत है उत्तर में विंध्यन, सत्थपुडा और महादेव, मैकाल और कैमूर के परवत है वहीं उत्तर पूरों में राजमहल की पहाड़िया, पूरों में पूर्वी घाट, दक्षिन में निलगिरी, अन्नामलाई और इलाइची की पहाड़िया है तो पश्चिम में पश्चिम घाट ये चारों तरफ से इस प्रकार से परवतों से घिरा हुआ है इसका जो पूर्वत पी पठार है इसका ख्षेतरफा लगभग 16 लाख वर्ग किलो मेटर है और इसकी जो उचाई है ये आउसत उचाई 300 से 900 मीटर तक पाई जाती है इसका सर्वोच शिखर जो है वहाँ अनाई मुंडी है जो की 2695 मीटर उचा है यहाँ पर अनेक नदियां प्रवाहित हो रही ह प्रमुख नदी जो है वह स्वन्रेखा, महानदी, क्रिष्णा, गोदावरी, कावेरी, नर्मदा, ताप्ती, माही, साबरमती, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, सोन ये मुख्य नदियां है यहाँ की संपूर्णक्षेत्र की मिट्टी जैसा की हमने भौमकी क्षेत्र में पढ़ा था इस संपूर्णक्षेत्र की मिट्टी जो है यहाँ काली मिट्टी है यह काली मिट्टी लावा युक्त मिट्टी है और यहाँ पर धरातल में कई विविधताएं पाई जाती है पाट है तो कहीं पर यहां पर पहाडियों का एक गुच्छा पाया जाता है और कहीं कहीं पर पाट प्रदेश के रूप में कुछ उंचे पठार जैसे पाट प्रदेश यहां पर पाया जाते हैं। इसक्षेत्र की जो इस्थलाकृती है इन इस्थलाकृतियों में टाट या परवत सकंध या फिर भ्रेंश घाटी कहीं कहीं पर नगन चट्टाने हैं कहीं पर टेकारी हैं कहीं पर परवतों की श्रिंखला हैं कहीं कहीं पर क्वाडजाइट आधी चट्टाने पाय जाती तो इ प्याप्त भिन्नताएं देखने को मिलती है। भारत में यह जो प्राइदिपी पठार है। इस पठार को इसकी धरातली संरचना के दिश्टी से हम इसको तीन भागों में बाटते हैं। हुआ यह एक पठारी भूभाग है। इसका जो पश्चिमी भाग है, इसे हम सहियादरी पश्चिमी घाट को सहियादरी के नाम से भी जानते हैं। यह जो पश्चिमी घाट है यह तापती नदी के मुहाने से लेकर के पश्चिम में कैमेर उन तक इसकी स्थिती फैली वी है और इसकी जो अवसत उचाई है यह बारह सो मीटर के लगभग पाई जाती है यह जो सहियादरी परवत है या इसे हम पश्चिमी घाट कहते हैं इसका ढाल पश्चिम में एकदम खड़ा है जबकि पूर्व में इसका ढाल काफी धीमा होता चला गया है और इस ख्षेत्र में जितनी भी नदिया बहती है अधिकाश नदियों का प्रवाह बंगाल की खाडी की और है क्योंकि इसका सामान नढ़ाल जो है यह बंगाल की खाडी की और है इसका जो उत्तरी भाग है यह लावा अच्छादित क्षेत्र है और इसके जो प्रमुक्षेत्र है इसमें महाबलेश्वर, सालहर और कलसु बाई के यह जो उचे शिखर है यह काफी यह संपूर्ण जो सहियादरिक अक्षेत्र है यह ग्रेनाइट मिश्रिच चट्टानों से बना हुआ है यहाँ पर जो अनाई मुडी की जो पहाडी है यह पहाडी सबसे उची है और यह एक गाठ के रूप में विद्यमान है इसके तीनों तरफ विभिन जो पहाडियां है यह गई हुई है अनाई मुडी की जो पहाडी है यह गाठ के रूप में विद्यमान है और यहां से उत्तर की तरफ अन्नामलाई की पहाडी उत्तर पूरो में पालानी की पहाडी और दक्षिन में कोरावम की पहाडी यहाँ पर इस्थित है पश्चिम घाट में पाल घाट और भोरगाट जैसे दर्रे यहाँ पर देखने को मिलते हैं इस खेत्र में नीलगिरी की जो पहाड़ी है इसमें दादा बेटा का उंचा जो शिखर है इसकी उंचाई 26-137 मीटर तक पाई गई है यहाँ पर प्रमुख जो नदिया प्रवाइत हो रही है आप यहाँ मांचीतर में देख सकते हैं बच्चो उल्हास वैतरनी सावित्री और विशिष्टी नदी यहाँ की प्रमुख नदिया है जो की महा खड़ो का निर्मान भी करती है इस खेत्र में एक और दर्रा पाय जाता जिसको शेनकोटा दर्रा के नाम से जाना जाता है यहाँ पर जो पहड़िया है इसमें मेशा और बुटे की आकरितिया बहुतायत से देखने को मिलती या उल्लेखनी आकरिती हम इसे कह सकते हैं यहाँ पर तीन प्रमुख पठार है जिसमें आंध्रप्रदेश में तेलंगा जाना का पठार है जहाँ पर पेनर नदी का प्रवाह है करनाटक का पठार जिसमें कृष्णा नदी का प्रवाह है और तमिल नाडू में जिसे हम कोयमबतूर का पठार कहते हैं यहाँ पर पालार पालियर और वयगाई नदी का प्रवाह देखने को मिलता है तो यह तो पूर्वी घाट की विशेष्टा है जहां पर पश्चिम घाट जो है पूरा उत्तर से दक्षिन तक फैला हुआ है एक समान पाहडियां यहां पर है जबकि पूर्वी घाट में यहां पर पाहडियां जो है वो विखंडित इस्थिती में देखने को मिलती पाहडियां कई चास मीटर के लगभग पाई जाती है और यह जो प्रमुख क्षेत्र है महेंद्र गिरी यह दूसरा उचा क्षेत्र के रूप में जाना जाता है यहाँ पर जो प्रमुख चट्टाने पाई जाती है इन चट्टानियों में आवसादी चट्टाने सरवाधिक देखने को मिलती ह अवसादित खोंडालाइट चट्टान ये कायंतरित अवसाद के रूप में देखने को मिलती है इसके अलावा जो चर्नोकाइट चट्टाने है इसको नदियों ने इतना अधी काट दिया है कि इस से चर्नोकाइट के ख्षेतर में काफी बीहड बन गहे महाखड या बीहड का निर्मान यहाँ पर हुआ है इसके अलावा क्वाट्जाइट स्लेट यह अन्य प्रमुख चट्टानों के रूप में यहाँ इस अक्षेत्र में पाई जाती है इस पहाडी भाग को भी जो पूर्वी घाट है इस घाट को भी हम कुछ वर्गों में बांट देते हैं जिसमें प्रमुख नदी है यह गोदावरी यहां की प्रमुख नदी है फिर दूसरा जो है इसे हम कहते हैं कडपा बेसिन यह जो कडपा बेसिन है इसके अंतरगत नल्ला काला और पाल कोंडा बेली कोंडा की पहाडिया यहाँ परिस्थित है बचो अपने नाम सुना होगा इद्धह मंधीर है, वो इसी क्शेत्र में आता है. फिर तीसरा, जो है मदरास के पास में पश्चिम, उत्तर पश्चिम से नीलगिरी तक की क्शेत्र है, यहां भी एक व्रियत क्शेत्र है और यहां पर 你要 पर जो पूरवी पूर्वी घाट और पश्चिम घाट का जहां पर संगम होता है इस संगम को नीलगिरी की पहाड़ी कहते हैं दादा बेटा और आकुरती इस क्षेतर के उंचे शिखर में गिने जाते हैं फिर अगला जो है उडिसा और जारखंड के उंचे पठार ये पूरा पठार का जो गुंफित पहाड़ी है बहुत सारी पहाड़ियों का संग्रह यहां देखने को मिलता है गुंफित पहाड़ियों का क्षेतर हम इसे कहते हैं इसके जो प्रमुख शिखर है इसके अंतरगत आप देखते हैं यहां पर ठकुरानी गंधमर्दन मेघहसिन और मल्यागिरी परव देखत यहां के प्रमुख शिकर है तो बच्चों यह तो रहा दकन के पठार का एक समान्य ध्यन करता हैं झाल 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 का एक समान्य नहां झाल । झाल झाल